हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही आसान बनने वाली और सुपर टेस्टी Macaroni की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है। आप इसे 10 मिनट में बनाकर तैयार कर लेंगे और ये खाने में बहुत ही मज़ेदार होगी, जो बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप डाल सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Macaroni के लिए यहाँ मैंने दो लीटर पानी लिया है, उसे ढककर हम उबाल लेंगे। जब पानी उबल जाएगा तब हम इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे ताकि Macaroni एक दूसरे से चिपके ना। अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे। अब हम इसमें एक कटोरी Macaroni pasta डाल देंगे। यहाँ मैंने सूजी का Macaroni pasta लिया है, जो इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। अब हम इसे चम्मच से मिला लेंगे ताकि ये नीचे चिपके ना। अब हम इस पर ढक्कन लगाकर तीन मिनट तक इसे पका लेंगे। ढक्कन को हमें आधा कवर रखना है। तीन मिनट बाद में हम इसे चेक कर लेते हैं। जब ये इस तरीके से ट्रांसपेरेंट हो जाए तब हमारी Macaroni पक चुकी है। इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब हम इसे छान लेंगे और नॉर्मल ठंडे पानी से इसे वॉश कर लेंगे ताकि Macaroni ओवर कुक ना हो, वरना ये Macaroni टूटने लगती है। अब हम इसे पंखे के नीचे रख देंगे। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें मैंने तीन से चार चम्मच तेल डाला है और जब तेल गर्म हो जाएगा तब मैंने यहाँ चार से पाँच बारीक कटी हुई लहसुन डाल दिया है। और अब हम इसे एक मिनट तक इस तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। एक मिनट बाद यहाँ मैंने बारीक कटा हुआ दो बड़े प्याज लिए हैं और अब हम इसे पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। अगर आपको गाजर, बीन्स या शिमला मिर्च भी डालनी है तो प्याज को एक मिनट पकाकर आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ सब्जियाँ नहीं डाली है, मैंने सिर्फ प्याज, टमाटर और हरी मिर्ची डाली है। यहाँ मैंने थोड़ी सी हरी मिर्च डाली है। पाँच मिनट बाद जब प्याज पक जाएंगे तब मैंने यहाँ दो बड़े टमाटर को बारीक काट कर डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम यहाँ आधा चम्मच नमक डाल देंगे ताकि टमाटर जल्दी पके। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे ढक्कन लगाकर हमें पाँच मिनट तक पकाना है। पाँच मिनट बाद हम ढक्कन हटा लेंगे और यहाँ हमारे टमाटर एकदम से पक गए हैं। टमाटर को हमें कच्चा नहीं रखना है, पूरी तरीके से पकाना है इसे।
अब मैंने यहाँ मैगी का pasta मसाला डाला है, जिससे macaroni का टेस्ट अच्छा हो जाएगा। अगर आपके पास मैगी pasta मसाला नहीं है तो आप थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हल्दी डाल सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे एक मिनट तक हम पका लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। एक मिनट बाद यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच टोमेटो केचप डाल दिया है। अब मैंने यहाँ दो चम्मच मेयोनीज़ डाले हैं। अगर आपके पास है तो डालें, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। और इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसे अच्छे से मिलाकर हम इसमें आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें macaroni डाल देंगे। Macaroni डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेना है। बस सावधानी से मिलाना है क्योंकि macaroni टूट सकती है, इसलिए हमें इसे बहुत सावधानी से मिलाना है। Macaroni को अच्छे से मिलाने के बाद यहाँ मैंने चीज़ डाला है। अगर आपके पास चीज़ हो तो आप डाल सकते हैं, जिससे इसका चीज़ी फ्लेवर आएगा, और नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। चीज़ डालने के बाद हमें इसे ढक्कन लगाकर दो मिनट तक लो फ्लेम पर पकाना है। दो मिनट बाद हम ढक्कन हटा लेंगे और ये हमारा macaroni pasta बनकर तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है क्योंकि इसमें चीज़ी और क्रीमी दोनों फ्लेवर है, क्योंकि हमने मेयोनीज़ भी डाला है और चीज़ भी डाला है। बाय।